Hello everyone, this is Vishwajeet and I welcome you all to my channel Be Smarty. तो हम सभी को पता है कि हमारे बोर्ड एग्ज़ाम्स में 80 मार्क्स में जो 40 मार्क्स होता है वो पूरा का पूरा Literature कवर करता है। जब भी मैं Literature से रिलेटेड कोई भी वीडियो बनाता हूँ, मैं हमेशा अपने बच्चों को ये सजेस्ट करता हूँ कि कोई भी अगर तुम्हें ये बता दे कि Literature से ये क्वेश्चंस पढ़ लो, यही आने वाला है, 100% इतने ही क्वेश्चंस आएंगे, ऐसे तुम्हें यूट्यूब में बहुत सारे थंबनेल्स दिखेंगे, उन पे बिलीव मत करना, ठीक है। तो कभी भी Literature से आने वाले क्वेश्चंस को कोई गेस नहीं कर सकता, और ख़ास तौर पे जब से ये कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चंस आने लगे ना, कुछ भी नहीं पता एग्जामिनर क्या क्वेश्चन दे देगा, that means question setter तुम्हें कौन से क्वेश्चन पूछ देगा। तो इसका सॉल्यूशन क्या है कि जो भी वीडियोज़ तुम देख रहे हो, ठीक है, वैसे थंबनेल वाले भी अगर वीडियोस देख रहे हो तो कोई बात नहीं, लेकिन जो भी वीडियोस देख रहे हो ये मोटिव लेकर मत देखना कि इस वीडियो को अगर हम देख लें, इतने क्वेश्चंस अगर सर ने बता दिया, इतने क्वेश्चन अगर उस भैया ने बता दिया, तो ये सारे के सारे एग्जाम्स में आने वाले नहीं। उन क्वेश्चंस को तुम्हें देखना है, उन क्वेश्चंस का आंसर कैसे बनाया गया वो सीखना है, और उसके बाद तुम्हें अपने माइंड में ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन को कलेक्ट करते रहना है। तो इस वीडियो का भी यही मोटो होगा, यही सोच समझ कर देखना कि इस वीडियो से हम कुछ नए क्वेश्चंस देखेंगे और उसके आंसर्स कैसे लिखे गए वो देखेंगे, ठीक है। मैं आंसर सबके एक्सप्लेन नहीं करूँगा, मैं सब समझाने वाला हूँ। देखो, ये मैंने टोटल इस वीडियो में मैं 2 सेट कवर करूंगा, ज़्यादा नहीं क्योंकि बहुत लंबी हो जाएगी फिर। तो सेट 1 में हमारे पास ये Short answer type questions है, यहाँ मैं लिख देता हूँ, और ये जो नीचे वाला है वो long answer type questions है, ठीक है। तो एक हमारे पेपर में टोटल कितने क्वेश्चंस होते हैं, 1 2 3 4 5 क्वेश्चंस आएंगे, और सेकेंड बुक से 1 2 3 यानी total 8 question short answer type होते हैं और 4 क्वेश्चंस long answer type होते हैं। तो इन 5 में से तुम्हें क्या करना है, कोई भी 4 बनाना है, और इन 2 में से कोई भी, सॉरी इन 3 में से कोई भी 2 बनाना है। उसी प्रकार से ये जो long answer type questions होता है उसमें 2 में से कोई एक बनाना होता है, और <clears throat> बात सब बराबर ही है। <laughs> चलो आप देखते हैं। इसमें देखो पहला क्वेश्चन तुमसे क्या पूछा है कि why did the night after the rains turn sorrowful for Lencho. तो लेंचो के लिए यानी डेफिनेटली जो हेल स्टोन हुआ था वहाँ पे, हेल स्टॉर्म, उसके आने के बाद लेंचो की पूरी फील्ड जो है वो ख़राब हो गई थी, हम सभी को पता है। उसके बाद उसकी रात सॉरोफुल क्यों रही, ये तुम्हें यहाँ पे लिखना है। तो डेफिनेटली तुम यहाँ पे ज़रूर मेंशन करोगे कि एक हेल स्टॉर्म के वजह से लेंचो का पूरा का पूरा फील्ड जो है वो क्या हो गया, डिस्ट्रॉय हो गया। Now he had nothing to eat, he didn't have even seeds for the next year, यानी उसके पास बीज तक नहीं बचे थे, सीड्स भी उसके पास नहीं बचा था, ये भी तुम्हें वहाँ पे मेंशन करना है। और इसीलिए वो रात को बहुत ज़्यादा अपसेट हो गया और तब जाके उसने क्या किया, गॉड के पास एक लेटर लिखा। तो गॉड के पास लेटर लिखा, ये लिखो ना लिखो वो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन उसकी रात सॉरोफुल कैसे रही वो ज़रूर मेंशन करना, उसके साथ क्या हुआ वो ज़रूर मेंशन करना, ठीक है, ध्यान रखना। दूसरा क्वेश्चन क्या कहा हमसे कि describe the young seagull's first flight. तो इस यंग सीगल के फर्स्ट फ्लाइट को तुम्हें बताना है। तो बच्चे ना कई बार क्या करते हैं, फर्स्ट फ्लाइट को बताने छोड़कर वो ये बताने लगते हैं कि जो सीगल था वो इतने दिनों से कुछ खाया पिया नहीं था, उसके मम्मी ने उसको फ्लाइट करवाया। नहीं भैया, यहाँ पे तुमसे पूछा है कि उसकी फर्स्ट फ्लाइट कैसी थी। तो फर्स्ट फ्लाइट कैसी थी वो सीधा बताओ ना कि जब वो जंप किया उसके बाद क्या क्या हुआ, है ना। सबसे पहले तो वो नीचे की ओर गिर रहा था, कुछ समय के लिए ऐसा लग रहा था कि उसकी जान खत्म हो गई, उसका जो हार्ट है वो काम करना बंद कर दिया था, है ना। एक अलग टाइप का एक टेरर जो था वो उसको सीज कर लिया चारों तरफ से। लेकिन कुछ ही समय के बाद, कुछ ही सेकेंड के बाद वो क्या हो गया, अपने पंखों को खोला, अपने विंग्स को जैसे स्प्रेड किया, सारी चीज़ें नॉर्मल, अब वो नीचे गिर नहीं रहा था। तो ये सिचुएशन यहाँ पे मेंशन करना है। तो जब भी क्वेश्चन को देखते हो ना, क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ो कि पूरे चैप्टर के किस पार्ट से तुमसे क्वेश्चन पूछा गया है, उसी पार्ट से स्टिक होकर आंसर देना, इधर उधर भटक मत जाना। थर्ड क्वेश्चन क्या बोला है कि who are peddlers and why are they friends of children. आखिर पेडर्स कौन थे और वो बच्चों के दोस्त कैसे हुआ करते थे। तो पेडर्स कौन थे भाई, जो बेकिंग करते थे, है ना, वो सुबह शाम आते थे, उनको पेडर्स कहते थे। वो बच्चों के दोस्त कैसे थे, तो वो बच्चों के लिए क्या करते थे, ब्रेड बैंगल्स लेके आते थे, ठीक है, जिनको बच्चे बहुत ज़्यादा पसंद करते थे। Fourth number question, how did Valli gather the details of the bus journey. आखिर वल्ली को उस बस जर्नी के बारे में डिटेल कैसे मिला और क्या क्या मिला वो भी अगर मेंशन करना चाहो तो तुम कर सकते हो, ठीक है। तो वल्ली को कहाँ कहाँ से इन्फॉर्मेशन मिला, जितने भी वहाँ पे पैसेंजर्स उतरते थे और चढ़ते थे उन सब से, यानी वो जो कॉन्वर्सेशन करते थे उन सब से उसके पास क्या हुआ, इन्फॉर्मेशन आया। और क्या क्या आया वो भी ज़रूर बता देना कि वन वे टोटल पैसे कितने लगने वाले थे उसको, 30 पैसे लगने वाले थे। टोटल वहाँ से जो डिस्टेंस था वो कितना था, वो 6.5 मिल्स की दूरी पर था वो, ठीक है। थर्ड क्या था भैया कि जो टाइम लगने वाला था वो वन वे कितना था, that is 45 minutes, ठीक है। यहाँ पे ज़रा देख लेना, मैंने 6.5 बोल दिया है, थोड़ा माइंड से मेरा निकल जा रहा है, if I am right, ठीक है। अगर कोई रॉन्ग हुआ तो उसको बेटा एक बार चेक कर लेना, ठीक है। Next, describe how Custard the dragon fights with the pirate. तो यहाँ पे भी ये बताना है, थोड़ा सा आप ऐसे स्टार्ट कर सकते हो कि कस्टर्ड को एक कावर्ड ड्रैगन माना जाता था, उसने क्या किया, उस पिरेट से लड़ाई करी, ठीक है। वो पिरेट जो उसके घर में घुस गया था। At that time the dog, the cat and the mouse just fled away from that place and Belinda started crying for help. At that time Custard behaved like a courageous dragon. Obviously dragons are always courageous, वो तो करेजियस होता ही है, लेकिन उस समय वो एकदम करेजियस एक हीरो के जैसा वहाँ पे आया और उस पीरियड को पूरे के पूरे से निकल गया। तुम चाहो तो यहाँ पे मेंशन कर सकते हो अगर लाइंस बहुत ज़्यादा नहीं है या फिर बहुत ज़्यादा लग नहीं रहा है, वर्ड्स लिमिट तक नहीं पहुँच पा रहे हो, तो वहाँ पे ये भी मेंशन कर सकते हो कि उस पीरियड ने अपने आप को बचाने के लिए 2 बुलेट भी फायर किया था, लेकिन वो कस्टर्ड को नहीं लगा। आंसर्स आगे दिए हुए हैं, एक बार पढ़ लेना कि कैसे लिखा हुआ है। Definitely they are not the best answers, मैं इतना बताता हूँ। Literature में कोई भी बेस्ट आंसर नहीं होता, हम कहेंगे वो मॉडल आंसर है, ठीक है। I repeat, फिर से मैं बोल रहा हूँ, वो मॉडल आंसर है। मॉडल आंसर और बेस्ट आंसर में बहुत फ़र्क होता है। बेस्ट आंसर नाम का कोई चीज़ होता ही नहीं Literature में। तो मॉडल आंसर्स को पढ़ो, खुद से कस्टमाइज़ करो और फिर एग्जाम में जाके लिख दो। नेक्स्ट सेकेंड बुक से देखते हैं, how did Mrs Pumphrey treat Tricki. आखिर मिसेस पंपरे ट्रिकी को कैसे ट्रीट करती थी? हम सभी को पता है कि मिसेस पंपरे ओवर पैम्परिंग करती थी, बहुत ज़्यादा पैम्पर करती थी। तो इसी चीज़ को तुम्हें क्या करना है, वहाँ पे मेंशन कर देना है। How did Ausable get rid of Max without using a weapon? Very very important question and very very good question. हम एक तरह से कहेंगे कि आखिर यहाँ पे ऑसिबल के कैरेक्टर को तुम्हें बताना है कि आखिर ऑसिबल जो था वो मैक्स से छुटकारा कैसे पाया। ठीक है, गेट रिड ऑफ का मतलब होता है छुटकारा पाना। तो उसने कोई वेपन का यूज़ ही नहीं किया था। उसने क्या किया था, अपने इंटेलेक्चुअल का यूज़ किया था, उसने अपने प्रेजेंस ऑफ माइंड का यूज़ किया था और वहाँ से बच निकला। तो क्या हुआ था पूरा सीन, वो तुम्हें यहाँ पे बताना पड़ेगा। Next, why did Richard Ebright raise a flock of butterflies? आखिर उसने फ्लॉक ऑफ बटरफ्लाइज को ही क्यों रेज किया? वो एक एक करके बटरफ्लाई को पकड़ पकड़ के भी तो टैगिंग कर सकता था ना, क्यों नहीं कर रहा था वो? इसके पीछे का रीज़न ये था कि एक एक करके अगर वो बटरफ्लाई पकड़ने जाते तो क्या होता, उनको बहुत लंबा टाइम लगता। तो इसलिए उन्होंने क्या किया, जो फीमेल बटरफ्लाइज थी, फीमेल मोनार्क्स, उनको उन्होंने पकड़ा, ठीक है, और उनको पकड़ने के बाद उन सभी को उन्होंने अपने बेसमेंट में रखा, उसको नरिश किया, और नरिश करने के बाद जब वो बड़े होने लगे तो उसके बाद धीरे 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 करके सब में एक एक टैग लगा लगा के उन्होंने छोड़ दिया। एक और क्वेश्चन इस चैप्टर से पूछा जाता है कि आखिर उन्होंने उनकी जो इंटरेस्ट थी वो बटरफ्लाई टैगिंग में वो क्यों कम हो गई? तो इसके पीछे क्या था कि जो बटरफ्लाई टैगिंग था वो बहुत ही टीडियस वर्क था, थका देने वाला वर्क था, and it also took a lot of time, बहुत समय भी लगता था, इसी वजह से उन्होंने उसको छोड़ दिया। नेक्स्ट, ये क्वेश्चन तो भाई मैं कहूँगा very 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 important है।
ठीक है, इस चैप्टर से कुछ क्वेश्चंस आएंगे, मैं डेफिनेटली इस चैप्टर की भी एक वीडियो बना दूंगा जिसमें मैं एक मॉडल आंसर दूंगा, वो बहुत इंपॉर्टेंट आंसर होगा। ठीक है, मैं कोशिश कर रहा हूँ कि वो जल्दी बना दूँ। As ripe fruits are in danger of falling early, so mortals when born are always in danger of death. इसका मतलब जिस तरीके से एक फल जब पक जाता है उसको हमेशा डर लगा रहता है कि वो कब गिर जाए, उसी प्रकार से जो मॉर्टल्स होते हैं जब वो जन्म लेते हैं वो हमेशा उनको डर लगा रहता है कि कब उनकी मौत आ जाए, कब वो मर जाए। With this statement of the Buddha, find out the moral values that Kisa Gautami learned after the death of her child. यानी क्या क्या किसा गौतमी ने सीखा। तो अल्टीमेटली तुमसे ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि आखिर बुद्ध ने क्या क्या टीचिंग किसा गौतमी को दिया। सिंपल सी बात है, बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, तो तुम्हें शुरू से बताना है, थोड़ा सा ना बैकग्राउंड बनाना है यहाँ पे कि किसा गौतमी का सिर्फ एक ही बेटा था, वो मर गया। ठीक है, उसको ले लेकर वो क्या कर रही थी, कैरी कर करके घूम रही थी, मेडिसिन की तलाश कर रही थी। इसी बीच किसी ने कहा कि तुम बुद्ध के पास जाओ। तो बुद्ध के पास जब गई तो बुद्ध ने क्या कहा था कि तुम्हें क्या करना है, एक हैंडफुल ऑफ मस्टर्ड सीड लाने हैं, लेकिन ध्यान रखना कि वो मस्टर्ड सीड ऐसे घर से होने चाहिए जहाँ पे कोई भी नहीं मरा है। और किसा गौतमी एक जगह से दूसरे जगह भागते रहती है। ठीक है, यहाँ पे जब ये लाइन मेंशन कर रहे हो तो वहाँ पे ये जरूर मेंशन करना, that time she did not understand that death is common to all. ठीक है, उस समय उसको पता नहीं था कि हर कोई मरेगा, लेकिन जब उसे नहीं मिला वो बुद्ध के पास आती है और तब जाके उसको समझ में आता है कि death is common to all. ठीक है, ऐसे रिलेट करके लिखना, थोड़ा बैकग्राउंड बनाना। इसीलिए कहते हैं कि जब भी लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन बनाते हो ना तो थोड़ा सा टाइम लो और सोचो कि हम कैसे अरेंज करें, किस तरह से हम सीक्वेंस बनाएं। ये आ गया ना बेटा, तुम बहुत अच्छे मार्क्स ले आओगे। Next question, no one is born hating another person because of the colour of his skin or his background or his religion. Do you agree? Elaborate on the basis of the chapter Nelson Mandela long walk to freedom. तो कोई भी इंसान जो होता है ना वो किसी दूसरे इंसान को हेट नहीं करता। किस वजह से? उसकी स्किन के कलर के वजह से, ठीक है, उसके बैकग्राउंड या उसके रिलीजन, किसी भी वजह से उसको हेट नहीं करता। सही बात है या नहीं बताओ? ऑब्वियसली ये सही बात है। जब हम छोटे बच्चे होते हैं, ठीक है, तुम जब छोटे बच्चे थे ना, तो अगर तुम्हारे सामने कोई भूत भी आके खड़ा हो जाए ना, ठीक है, या तुम्हें कब्रिस्तान के पास से भी जाने को बोला जाए ना, तुम नहीं डरोगे। क्यों? क्योंकि तुम्हारे ब्रेन में ना वो डरने की जो नॉलेज है ना वो फीड ही नहीं की गई होगी। किसने तुम्हें बताया नहीं होगा कि ये भूत है, इससे डरना चाहिए, ये कब्रिस्तान है, यहाँ से नहीं गुजरना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें ना हमारे माइंड में फीड की जाती है। तो वैसे ही कोई इंसान तुम्हारे सामने खड़ा है अलग अलग कास्ट का, तुम छोटे बच्चे हो, तुम्हें किसी ने नहीं सिखाया हेट करना, तुम हेट नहीं करोगे।
अनटिल एंड अनलेस कोई आए आकर बता दे अच्छा ये हिंदू है, ये मुस्लिम है, ये सिख है, ये ऐसा है वैसा है, ठीक है, और वो तुम्हें बताए कि ये कास्ट जो है वो अच्छा नहीं है, ये काले लोग हैं ये अच्छे नहीं है, गोरे हैं ये अच्छे नहीं है, मतलब अलग अलग तरह की जो नेगेटिविटी होती है वो हमारे माइंड में फीड की जाती है और तब जाकर हम क्या करते हैं, उस तरह से बिहेव करते हैं, ठीक है। तो वही इस पूरे के पूरे चैप्टर में बताया गया है कि जब तक तुम्हारे ब्रेन में ये नेगेटिव चीज़ें फीड ना की जाएँ तब तक तुम्हारा ब्रेन कभी इन सभी चीज़ों को नहीं पकड़ता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ों को फीड की जाती है। आंसर दिया हुआ लॉन्ग आंसर टाइप, उसको वहाँ पे भर लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा आ रहा है that is कि contentment in one's life is very important to lead a peaceful life. यानी किसी भी इंसान को अगर एक पीसफुल लाइफ यानी एक शांतिपूर्ण ज़िंदगी अगर जीनी हो तो उसके अंदर एक क्वालिटी होनी चाहिए, and that is contentment, that is satisfaction. जब तक तुम्हारे लाइफ में सेटिस्फैक्शन नहीं होगा तुम एक पीसफुल लाइफ नहीं जी सकते। We should be happy with what we have and should not crave for what we don't have. हमारा फोकस उन चीज़ों पे होना चाहिए जो हमारे पास है, उन चीज़ों पर नहीं जो हमारे पास नहीं है। क्योंकि जब भी हमारा जो फोकस होता है वो उन चीज़ों के लिए शिफ्ट कर जाता है जो हमारे पास नहीं है, तो हमें सिर्फ वही चीज़ें दिखने लगती हैं दूसरों के पास, और हम क्या होते हैं, हमेशा अनहैप्पी रहते हैं। जैसा कि मटिल्डा के साथ हुआ था, याद है चैप्टर में तुम लोगों ने पढ़ा था कि मटिल्डा जब भी अपने फ्रेंड के घर जाती थी, ठीक है, मिसेस फॉरेस्टियर के वहाँ जाकर वो हमेशा सैड हो जाती थी। क्यों? क्योंकि मिसेस फॉरेस्टियर जो थी वो एक लग्जरियस लाइफ जी रही थी, उसके पास वो सारी चीज़ें थी जो मटिल्डा के पास नहीं थी। अब वो जब वहाँ जाती थी वो उनको वही सारी चीज़ें चाहिए थी, और इसी वजह से मटिल्डा की पूरी ज़िंदगी बर्बाद हो गई। Matilda suffered in life because she was not content in her life. मतलब क्या ही चाहिए तुम्हें आंसर के लिए कंटेंट, पूरा का पूरा जो कंटेंट है वो तो यहाँ पे दे ही रखा है, खाली इसको थोड़ा सा अपना माइंड यूज़ करना है और लिख देना है। Her desire led to her disaster. What do you learn from her mistake in life. तो इसमें ऐसा नहीं कि तुम सीधा सीधा बता दो कि तुमने क्या सीखा, नहीं, तुम्हें क्या करना है, उसके सिचुएशन को बताना है। जो आंसर में लिखा हुआ है ना, इन लाइंस को ना as it is line by line मत लिख देना, खुद के आंसर के साथ इसको फॉर्म करना है, मॉडिफाई करना है, तब जाकर लिखना है। समझ गए ना? चलो next question, trust and compassion can reform a person, justify this statement in the light of the lesson the thief's story. तो बहुत अच्छी बात की गई है। कंपैशन का मतलब यहाँ पे हम एक तरह से कह सकते हैं कि काइंडनेस। तो अगर किसी भी इंसान के ऊपर ट्रस्ट किया जाए और उसके ऊपर कंपैशन दिखाया जाए तो ये उस इंसान को रिफॉर्म कर देता है। रिफॉर्म करने का मतलब क्या होता है? सुधार देता है। तो ये हमने थीफ्स स्टोरी में कैसे देखा था? हरि सिंह जो एक थीफ था, ठीक है, वो हमेशा अनिल से पैसे चुराने के बारे में सोचता था। जब भी वो जाता था मार्केट, वो एक एक रुपये हर रोज़ बचाता था। लेकिन अनिल के ट्रस्ट और कंपैशन ने उसको लास्ट में पूरे तरीके से चेंज कर दिया। वो इवन पैसे लेकर भी भाग जाता है, लेकिन वो ट्रेन पर नहीं चढ़ता। क्यों? Just because of the trust and compassion that Anil had in him. ये सारी चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है, अच्छे से मेंशन करना, पूरा का पूरा सिचुएशन ज़रूर बताना कि किस वजह से ये लाइन यहाँ पे लिखा गया, क्या क्या हुआ, शुरू में क्या हुआ, बाद में क्या हुआ। जब भी कुछ ऐसी चीज़ें हो ना, ये ज़रूर वहाँ पे मेंशन करना कि शुरू में क्या क्या हुआ, फिर बाद में क्या क्या हुआ, और इन दोनों से तुम ये देख रहे हो कि ऐसा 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 हुआ। ठीक है, ये देखो आंसर्स मैं तुम्हारे सामने रख रहा हूँ, तुम वीडियो को पॉज कर लो और करने के बाद सारे आंसर्स को पढ़ना। चलो I hope सबने पढ़ लिया। चलो आज हम लोग सेट 2 में देखते हैं। डेफिनेटली इस वीडियो के लास्ट में ज़रूर बता कर जाना कि इस तरह की जो मेरी एक एफर्ट है वो तुम्हें कैसी लगी, अच्छी लगी या नहीं लगी, या फिर और मुझे क्या इंप्रूवमेंट करनी चाहिए, नेक्स्ट किस तरह की वीडियोस लानी चाहिए वो भी ज़रूर बता देना, क्योंकि यहाँ पे वीडियोस बनाना थोड़ी सी मुश्किल हो रही है मुझे। जैसे कि मैं ऑलरेडी मैंने बता रखा था, यहाँ पे नेट का बहुत दिक्कत है, बहुत इशू है। वाईफाई के लिए मैंने बोल रखा है, अब देखते हैं वो कब आता है कब लगाता है, उसके बाद चीज़ें थोड़ी सी नॉर्मल हो जाएंगी, अभी थोड़ा सा दिक्कत हो रहा है। आ जाओ सेकंड सेट में देखते हैं। पहला क्वेश्चन हमसे पूछा गया कि validate the given statement with reference to baby seagull's fear. ठीक है, फिर से यहाँ पे वो फर्स्ट फ्लाइट से क्वेश्चन पूछा गया। Fear doesn't exist anywhere else other than one's mind. कितनी अच्छी बात कही गई है पता है तुम्हें, कि जो फियर होता है, जो डर होता है, वो कहीं एग्जिस्ट नहीं करता है इस दुनिया में, वो सिर्फ एक जगह एग्जिस्ट करता है, वो है हमारी माइंड। अगर हमें डरा दिया जाए, जैसे कि अभी मैंने थोड़ा देर पहले बताया था, अगर हमें डरा दिया जाए तो हम डर जाएंगे, लेकिन अगर हमें नहीं डराया जाए हम नहीं डरेंगे। उस डर को फीड किया जाता है। तो सीगल के माइंड में ना एक फियर भरा हुआ था, वो बार बार खुद से ये बोल रहा था कि क्या होगा अगर मैं यहाँ से कूदूँ और मेरे विंग्स मुझे सपोर्ट ना करें, क्या होगा कि मैं अगर नीचे गिर गया तो। हमारे माइंड में हमेशा हम यही बोलते रहते हैं, what if, क्या हो अगर, क्या हो अगर, हमेशा हम ऐसे ही करते रहते हैं। इसीलिए कहा गया है कि फियर जो होता है वो हमारे माइंड में होता है। तो ये लाइन को तुम कैसे वैलिडेट करोगे, पहले तो ये लाइन लिखोगे और उसके बाद बोलोगे this statement is true regarding the chapter his first flight to story about flying. अब बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा तो his first flight खाली लिख देना वहाँ पर। और ऐसा क्या हुआ था सीगल के बारे में बताना कि वो भी यही सोच रहा था कि क्या हो अगर हम गिर जाएं, ठीक है, लेकिन बाद में वो ऐसा काम किया और वो नहीं गिरा, वो उड़ा। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि फियर सिर्फ हमारे दिमाग में भरा होता है।
Second question, explain why the poet personally holds the conviction that the world will primary end in fire. तो आखिर जो हमारे पोएट हैं रॉबर्ट फ्रॉस्ट, वो क्यों इतना जोर देते हैं कि अगर मैं खुद की बात करूं तो मुझे तो ऐसा लगता है कि ये दुनिया जो है वो फायर से ख़त्म हो जाएगी। तो ज़रा फिर से मुझे बता दो, फायर यहाँ पे किस चीज़ को सिंबलाइज करता है बेटा, जल्दी बताओ। फायर यहाँ पे सिंबलाइज करता है ग्रीड को, ठीक है, लस्ट को और डिज़ायर को। और आइस किस चीज़ को रिप्रेजेंट करता है, जल्दी से बता दो। आइस रिप्रेजेंट करता है हेट्रेड को, ठीक है, इनडिफरेंस को, है ना, इन सभी चीज़ों को। तो पोएट ने अपने रियल लाइफ में इस चीज़ को फील किया है कि किस तरीके से जो ग्रीड, लस्ट एंड डिज़ायर लोगों के बीच में बढ़ती जा रही हैं और इसी के वजह से लोग एक दूसरे को क्या कर रहे हैं, हार्म कर रहे हैं। तो आंसर दिया होगा, पढ़ लेना। Valli's unique maiden bus ride experience could be possible because she belonged to a small village. Do you agree? Why or why not? तो तुम्हें दो ऐसे रीज़न बताने हैं कि वल्ली की जो यूनिक राइड थी ना, मैडन का मतलब हो गया अकेला, जिसके साथ कोई ना गया हो। तो वल्ली की जो ये यूनिक मैडन राइड थी वो पॉसिबली या फिर वो पॉसिबल हो पाया किस वजह से कि वो एक स्मॉल विलेज में रहती थी, ठीक है, क्योंकि स्मॉल विलेज से वो बस क्या हो रही थी, बिग टाउन की ओर जा रही थी एंड डेफिनेटली वहाँ पे लोग बहुत ही कम जा रहे थे, ठीक है। एक बार ज़रा मैं इसके आंसर को देख लेता हूँ कि स्पेशली यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, ठीक है, ताकि मैं तुम लोगों को अच्छे से एक्सप्लेन इसको कर सकूँ। क्या लिखा हुआ है देखो, क्या bus ride seemed like a fascinating means of recreation and adventure unlike cities and bigger towns. तो डेफिनेटली अगर ये सिटी या कोई बिग टाउन होता तो उसे इतनी सारी चीज़ें देखने को नहीं मिलती जो उसने वहाँ पे देखी। She could travel alone safely, unfortunately not recommended in larger township और सिटीज़। बड़े शहरों में कोई भी छोटे बच्चे को अकेले नहीं ट्रैवल करने देगा, तो गांव का इलाका था तो यह सेफली था। कैसा होता है कि हम गांव में रहते हैं तो हम ईजिली यहाँ से वहाँ घूमते रहते हैं, लेकिन शहर में हम ऐसा नहीं कर सकते। There was only one bus that Valli observed several times and cities have varied means of transport that might seem more adventurous. ठीक है, तो यहाँ पे क्या हो गया कि एक ही यहाँ पे बस थी और उसी बस को वो देख देख कर ऑब्जर्व करती रहती थी, लेकिन सिटीज़ में बहुत सारे मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट होते हैं। अब तुम अगर अग्री करते हो तो ये सारी बात बताओगे, अगर तुम डिसअग्री कर रहे हो तो क्या क्या बताओगे कि fascination for riding a bus और an automobile can exist in children of Valli's age even in big cities. ऐसा ज़रूरी थोड़ी है कि खाली वो जो छोटे विलेज में रहती है तभी उसको बस राइड करने का मन हुआ, उसके अंदर एक ओवरवेलमिंग डिज़ायर आया। नहीं, जो बड़े सिटीज़ में रहते हैं बच्चे, उनके मन में भी एक फैसिनेशन होती है, डिज़ायर होती है कि हम भी बस पे चढ़ें। Travelling unnoticed is easier in large cities than in small towns और विलेज ड्यू टू फैमिलियरिटी। अगर हम गांव में ट्रैवल कर रहे हैं तो गांव में बहुत छोटा होता है, लोग हमें जानते हैं, इसलिए हम वहाँ पे नहीं कर सकते। लेकिन ट्रैवलिंग जो होता है वो लार्ज सिटीज़ में थोड़ा ईजी हो जाता है। क्यों? क्योंकि वहाँ पे लोग नहीं जानते या वो हमें नोटिस ही नहीं करते, क्योंकि लोग बहुत सारे हैं, हमें कौन जानता है भैया, हम अकेले ट्रैवल कर गए। थर्ड पॉइंट क्या हो सकता है कि cities would offer more opportunities for a bus ride due to availability and frequency of several buses on the same route. यानी एक बस गई, पीछे पीछे दूसरी बस आ गई, फिर पीछे तीसरी बस आ गई, तो एक बस के बाद दूसरी बस, दूसरी बस के बाद तीसरी बस, ऐसे वहाँ पे बहुत सारे अपॉर्चुनिटीज़ होती हैं बस राइड की। तो इसीलिए मैं तो अग्री नहीं करता भाई कि जो वल्ली है वो बस राइड कर पाई जस्ट because of कि वो स्मॉल विलेज में रहती थी। तो यहाँ पे तुम्हारा अपना खुद का ओपिनियन एंड चॉइस होना चाहिए, तुम क्या करना चाहते हो, अग्री करना चाहते हो और डिसअग्री करना चाहते हो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Give one reason why the tale of Custard the Dragon is more a fable than a ballad. ठीक है, तो फेबल क्या होता है? फेबल एक ऐसी स्टोरी होती है जिसमें एनिमल्स का हम यूज़ करते हैं हम एक लेसन देने के लिए। बैलड क्या होता है? बैलड एक ऐसा पोम होता है जिसमें हम क्या करते हैं, कोई स्टोरी को नैरेट करते हैं। तो यहाँ पे बोला है कि एक ज़्यादा से ज़्यादा फेबल लग रहा है, ये बैलेड कम लग रहा है, फेबल ज़्यादा लग रहा है। तो डेफिनेटली हमने देखा कि कभी भी हमें किसी भी इंसान को, किसी भी चीज़ को उसके अपीयरेंस से जज नहीं करना चाहिए। यहाँ पे एक लाइन भी तुमसे पूछा जाएगा, अपीयरेंसेस can be deceptive. ठीक है, तुम किसी को देखकर धोखा खा सकते हो, तुम्हें जैसा वो दिख रहा है वो इंसान वैसा नहीं होगा। जैसा सबको लग रहा था वहाँ पे कि कस्टर्ड जो है वो बहुत ही ज़्यादा क्या है, बहुत ज़्यादा कवर्ड है, है ना, वो बिल्कुल भी करेजियस नहीं है, लेकिन उसने क्या किया लास्ट में वही सबको बचाया, वरना वो पीरियड सबको मार देता। तो इसीलिए यहाँ पे इस पूरे के पूरे स्टोरी से हमें एक मैसेज मिलता है, और कोई भी ऐसी स्टोरी जिसमें एनिमल का यूज़ करके मैसेज दिया जाए वो तो फेबल होता है। तो इसीलिए ये एक फेबल है। वहाँ पे ज़रूर बताना कि यहाँ से हमें ये सीखने को मिलता है, ये पोम जो है वो एक मैसेज देता है, वो मैसेज क्या है वो भी बता देना, डेफिनेटली तुम्हें 3 नंबर मिल जाएंगे। Next, how can we say that Natalia was continuously successful in maintaining an upper hand during her argument with Lomov? Any one example. तो नतालिया जो है ना वो ज़्यादा से ज़्यादा क्या हो रही थी, डोमिनेटिंग हो रही थी बार बार। ठीक है, तुमने देखा ही होगा, पढ़ा है ना। तो उसमें क्या देखा था हमने कि नतालिया ना बार बार लोमोव को बार बार उसे डिसएग्री कर रही थी और वो अपने आप को हमेशा ऊपर ही रख रही थी। तो वो एग्जाम्पल इतने सारे थे, उनमें से कोई एक एग्जाम्पल दे देना। नेक्स्ट, सेकेंड बुक से देखते हैं, what were the factors which contributed in making Ebright a scientist. ऐसे कौन कौन से फैक्टर्स थे जिसके वजह से एब्राइट जो है वो एक साइंटिस्ट बन पाए। देखो कौन कौन से चीज़ें थी। सबसे पहला तो भाई he had besides an intelligent mind, क्या क्या था? Curiosity to seek information. जब तक हमारे अंदर नई नई इन्फॉर्मेशन को सीखने की क्यूरोसिटी बनी रहेगी हम आगे बढ़ते रहेंगे। He was a keen observer, ठीक है, और he had keen observing powers. Perseverance मतलब लगे रहना, कंटिन्यू रहना अपने काम में। Patience as well as self discipline which are the basic requirements for any scientific research. तो ये चीज़ें यहाँ पे ज़रूर नोट डाउन कर लेना क्या क्या था। इंटेलिजेंट माइंड, एक कहते हैं ना कि जब भी तुम आंसर बना रहे हो ना, की पॉइंट्स बना लो ऐसे ऐसे करके, क्वेश्चन लिख लो और उसके की पॉइंट्स बना लो ऐसे। जो भी क्वेश्चन तुम्हें इंपॉर्टेंट लगता है, तुम कोई भी Literature के बुक से पढ़ रहे हो, कोई भी बुक उठा लो, चाहे ओसवाल उठा लो, एडुकार्ट उठा लो, एग्जाम आइडिया उठा लो, एवरग्रीन उठा लो, कुछ भी उठा लो, जो भी आंसर तुम्हें लगता है कि बहुत इंपॉर्टेंट है, उसके क्वेश्चंस को लिखने के बाद उसके की पॉइंट्स लिख लेना। जरूरी नहीं कि पूरा आंसर लिखो, की पॉइंट्स लिख लेना। तो वैसे इस क्वेश्चन का की पॉइंट क्या होगा? Intelligent mind, curiosity to seek information, keen observing power, perseverance, patience as well as self discipline. ठीक, चलो। Why was doctor Herriot confident that Tricki will be in the hospital room soon? क्योंकि मिसेस पंपरे ने जिस तरीके से उसको बताया कि मैं इसको अगर इतना मैं अगर इसको खाना नहीं दूंगी तो ये तो क्या हो जाएगा, डेफिनेटली मैं अपने आप को रोक नहीं पाती हूँ इसको खाना खिलाने से। तो उसके the way Mrs Pumphrey talked to doctor Herriot, he just got to know that, उसको पता चल गया था कि अब तो डेफिनेटली ये ट्रिकी बहुत जल्द हॉस्पिटलाइज्ड होने वाला है, क्योंकि एक तो इसका अपीयरेंस है, ऊपर से मिसेस पंपरे के पास मैंने अगर छोड़ दिया या फिर इसको क्या करेगी, ज़्यादा से ज़्यादा खाना खिलाएगी, इसको ओवर पैम्परिंग करेगी और ये सही नहीं है। ये सारी चीज़ें वहाँ पे मेंशन कर देना। Why was Matilda always unhappy? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत कम चांसेस है कि ये तुमसे पूछे क्योंकि बहुत बार पूछ चुका है। मटिल्डा हमेशा अनहैप्पी क्यों रहती थी? Just because of her dissatisfaction, है ना। वो अपने लाइफ से हमेशा नाखुश रहती थी क्योंकि वो हमेशा उन चीज़ों को फोकस करती थी जो उसके पास नहीं है, रादर देन उन पे करना चाहिए उसको जो उसके पास है। पूरा बना के इसको लिख देना। Long answer type क्वेश्चन देखो, इसमें कौन से चैप्टर से पूछा गया है कि motivation plays an important role in taking risk in life and in succeeding. ठीक है, मोटिवेशन का बहुत बड़ा रोल होता है कि हम रिस्क लें और अपने लाइफ में सक्सेसफुल बने। You have been chosen to address a student gathering in your school to spread light on the topic with reference to the pilot of the old Dakota and the young seagull. Prepare the speech draft in not more than 120 words. तो यहाँ पे एक स्पीच ड्राफ्ट बनाना है। ये कैसे बनाना है देखो, यहाँ पे मैंने दे रखा है। जब भी हम स्पीच लिखते हैं वहाँ पे गुड मॉर्निंग गुड इवनिंग लिखते हैं, जब भी हम दे रहे हैं एड्रेस करते हैं।
यहाँ पे कौन कौन है वो बताने की जरूरत नहीं है, सिर्फ गुड मॉर्निंग गुड इवनिंग कर लो, good evening, good morning everyone, good afternoon everyone. उसके बाद यहाँ पे लिख दिया है कि motivation plays a very important role in taking risk in life and succeeding. Without motivation it is not possible to reach the aims in life and be successful. The pilot of old Dakota is motivated to meet his family and have dinner with them. So when he sees dark clouds ahead, he does not stop and risk his as well as the life of passengers to reach his destination. तो यहाँ पे डेफिनेटली समझ सकते हो चीज़ें कितनी आसान लिखी हुई है, बस सोचने की ज़रूरत है। सो अब देखो तुम इस आंसर को जब पूरा पढ़ लोगे तो अगर ऐसा क्वेश्चन पूछे तो क्या बना पाओगे या नहीं पाओगे? पाओगे ना। तो यही तो मैं बोल रहा हूँ ना कि आंसर्स को जब तुम पढ़ते हो ना तो तुम्हारे माइंड में ना पॉइंट्स आते हैं, तो पूरा के पूरे आंसर को पढ़ लेना। Next, Valli was an extraordinary girl who had self-confidence and courage to realize her ambition by planning and drawing on her spirit of adventure. Discuss in reference to the chapter Madam Rides the Bus. Ultimately तुमसे वल्ली के कैरेक्टर स्केच को पूछा गया है, लेकिन कहीं भी डायरेक्ट तुमसे ये नहीं बोलेगा कि give a character sketch of Valli. तो अब देखो यहाँ पे बोला है कि वल्ली एक एक्स्ट्राऑर्डिनरी गर्ल थी, उसके अंदर सेल्फ कॉन्फिडेंस भी था, करेज भी था, ठीक है। अब इसी से तुमको उसके पूरे के पूरे कैरेक्टर को बताना है। Next, parents play a crucial role in the upbringing of their children. Critically examine the parents of Bholi, Ebright, highlighting their impact on their children's life. तो डेफिनेटली मुझे तो लग ही रहा था कि ऐसा कोई क्वेश्चन पूछेगा ही पूछेगा, तो यहाँ भी पूछ दिया गया। मैं बहुत जल्द बोर्ड एग्जाम्स में आया हुआ जो पेपर है लास्ट टाइम, उसको मैं बताऊंगा कि उसमें literature से कैसे क्वेश्चन पूछे गए थे, बहुत जल्द, टेंशन ना लो, ठीक है। तो देखो पेरेंट्स ना बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं किसी बच्चे के अपब्रिंगिंग में। अब यहाँ पे तुम्हें एग्जामिन करना है, देखो क्रिटिकली एग्जामिन करना है। क्रिटिकली मतलब अच्छा भी बताना है बुरा भी बताना है। जहाँ भी वर्ड क्रिटिकली आ गया वहाँ तुम्हें दोनों चीज़ें बतानी पड़ेगी। You have to just explain the good points and bad points as well, ठीक है। भोली के पेरेंट्स कैसे थे भाई? भोली के पेरेंट्स ऐसे पेरेंट्स थे या फिर बोलो तो उतने सपोर्टिव नहीं थे। स्पेशली अगर मैं मॉम की बात करूँ, वो तो भोली की बिल्कुल केयर नहीं करती थी, ठीक है। लेकिन इब्राइट की अगर मैं मॉम की बात करूँ, इसके पेरेंट्स में इसके फादर तो थे नहीं, तो इनके मॉम ने ही सारी चीज़ें करी, इनको हमेशा इनकरेज किया, इनको उन्होंने बुक दिया। ये कभी भी इनको ऐसे एक्टिविटीज़ नहीं देती थी जिससे कि वो कुछ सीख ना पाए, हमेशा वो इनको ऐसी एक्टिविटीज़ देती थी जिनसे वो कुछ ना कुछ सीखे, उनका जो मेंटल एबिलिटी है वो आगे बढ़े, ठीक है। इन दोनों को वहाँ पे बता देना, एक पैराग्राफ में भोली के बारे में बताना, एक पैराग्राफ में एब्राइट के बारे में बता देना। आंसर दिया हुआ है, देख लेना। A new secret agent has asked Ausable's opinion on the traits they should be looking for in a prison filling in his shoes. Create a conversation between Ausable and the new agent about indispensable traits that a secret agent must have. तो एक नए नए सीक्रेट एजेंट ने ऑसिबल से पूछा कि भैया आप एक सीक्रेट एजेंट तो हो, लेकिन मुझे ज़रा बताओ ना कि एक सीक्रेट एजेंट के अंदर कौन कौन से गुण होने चाहिए, कौन कौन से ट्रेट्स उसके अंदर होने चाहिए जिससे कि वो किसी भी सिचुएशन से वहाँ से बच के भाग जाए। तो अब तुम्हें अपने आप को ऑसेबल रखना है और सीक्रेट एजेंट्स के उन ट्रेट्स को बताना है। तो ये तुम कहाँ से ढूंढोगे, पूरे चैप्टर में देखो कि आखिर ऑसेबल ने क्या किया। उसने अपने माइंड को बड़ा शांत रखा, ठीक है, उसके अंदर प्रेजेंस ऑफ माइंड था। He was very witty. Witty का मतलब क्या होता है, चालाक, बहुत ज़्यादा, ठीक है। उसने एक नई स्टोरी फैब्रिकेट करी। तो इन सभी ट्रेट्स के बारे में तुमको बताने हैं। आंसर देखो यहाँ पे दिया हुआ है। डेफिनेटली जब तुम आंसर को पढ़ोगे तुम्हें बहुत सारी आइडियाज़ मिलेंगी, ठीक है। ये सारे के सारे आंसर्स हैं, एक बार अच्छे से वीडियो पॉज करके सारे आंसर्स को पढ़ लो, ठीक है। सो I hope बच्चों डेफिनेटली इन क्वेश्चंस के थ्रू मैंने जो अपना मोटो रखा था तुम्हें कुछ चीज़ें समझाने का, वो मैंने समझा दिया है और तुम भी समझ गए हो कि आपसे वीडियोस देखनी है Literature की तो क्यों देखनी है, है ना। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए everyone take care, be safe, keep learning and keep watching Be Smarty and all the best for your examination again. चलो टाटा, बाय बाय।